नमस्कार दोस्तों, आप सबको नए साल की हार्दिक शुभकामनाएँ। आज मैं आपके साथ आलू गोभी और मेथी पत्ते की भुजिया शेयर करने जा रही हूँ। इसके लिए सबसे पहले एक कढ़ाई लेंगे और उसे हाई फ्लेम पर गरम करेंगे। और जब कढ़ाई अच्छे से गर्म हो जाए, तब हम तेल डालते हैं और दो से तीन मिर्चा डालते हैं। अब जो भुजिया हम काट के रखे थे बनाने के लिए, उस आलू को तेल में डालकर अच्छी तरह से मिलाते हैं। अब हम आलू को अच्छी तरह से मिलाते हैं। और जब हमारी आलू तेल में अच्छी तरह से मिल जाए, पूरे आलू गर्म हो जाती है, तब हम जो गोभी काट के रखे हैं, उस गोभी को हम तेल में डालेंगे। गोभी को हम पतला पतला साइज़ में काटते हैं ताकि ये आलू और गोभी अच्छे से पक सके। पहले हम आलू को डालते हैं, फिर गोभी, वरना हमारी भुजिया उतनी अच्छी नहीं बनेगी। अब जब गोभी भी अच्छे से मिल जाती है, तब हम सबसे पहले इसमें नमक स्वाद अनुसार डालेंगे। स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और मिलाएँगे। फिर हम डालेंगे हल्दी पाउडर और हल्दी पाउडर जैसे ही डालते हैं, उसके बाद मिर्च पाउडर और इन दोनों को डालकर अच्छी तरह से मिलाते हैं। अब हम इसमें एक चम्मच लहसुन का पेस्ट डालेंगे और लहसुन के पेस्ट को डालकर गैस को लो फ्लेम पे कर देंगे और पाँच मिनट के लिए ढककर पकाते हैं। पाँच मिनट बीतने के बाद हम भुजिया के ढक्कन को खोलकर गैस के फ्लेम को हाई करते हैं और मेथी का पत्ता जो हम काट कर पहले से रखे हैं, उसको अब भुजिए में ऐड करते हैं। भुजिया बनाते समय हमें गैस को हाई टू लो फ्लेम पे रखना होगा। अगर लो फ्लेम पे भुजिया बनाएँगे तो हमारी भुजिया बिल्कुल क्रिस्पी नहीं बनेगी और हमारा भुजिया हलवा हो जाएगा। आप देख सकते हैं कि मेरी भुजिया कितनी अच्छी तरह से अब तैयार हो रही है। मेरी क्रिस्पी भुजिया बनकर बिल्कुल अच्छी तरह से तैयार है। इसे आप पूड़ी के साथ, चावल के साथ या रोटी के साथ खा सकते हैं। मेरी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को LIKE करें, COMMENT करें और अगर मेरे चैनल पे आप नए हैं तो प्लीज़ फ्रेंड्स मेरे चैनल को SUBSCRIBE करें। Thanks friends, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।